हेलो फ्रेंड्स चैस याराम आज मैं आप लोगों को ये कनया का धुती पेंट मैंने कैसे बनाया ये बताने जा रही हूँ इसके लिए मैंने 9x9 इंच का दो कपड़ा ले लिया है क्योंकि मेरे कनया का लेंध मुझे 9 इंचेस रखना है तो मैंने 9x9 इंचेस का दो कीस कपड़ा ले लिया है और दोनों को एक साथ करके ट्राइंगल में फोल्ड कर लेंगे अगर आपको 12 इंच के कनया के लिए बनाना है तो आपको 7x7 इंचेस के दो कपड़े लेने हैं और अगर 15 इंचेस के लिए बनाने हैं तो आपको 8 by 8 इंचेस के दो कपड़े लेने हैं और अपनी ये फोल्ड करने के बाद ऐसे उपर से थोड़ा सा कट कर लेंगे राउंड सेप में और जब दोनों को खोलेंगे तो ये उपर से ऐसे राउंड रहेगा और नीचे से स्कूर सेप में हैं दोनों स्क्वेर साइड में अपने को ये लेस लगा लेनी हैं अब हमिने इस तरीके से प्लेट्स लगानी आया है कि लेफ्ट साइड से प्लेट्स जो है वो अंदर की तरफ आए, मेडिल में आके लेफ्ट की तरफ और राइट वाली प्लिट्स मेडिल में टार्ण हो जाए इस तरीके से फिर दोना में लगाने के बाद में 3.5 इंचेस तक मैं मेडिल से एक स्टीच कर देंगी फिर उसके बाद मैंने 10 इंचेस रखी है कमर क्योंकि मेरे कन्हिया की कमर 10 इंचेस है तो उसके लिए 11 इंचेस की पट्टी अपने को ले लेनी है हाफा की इंच सिलाई में जाएगा और पट्टी के तीन साइड में अपने को हलकी सी हाफ इंच की सिलाई कर लेनी है और पट्टी का बेक साइड जो है उसको कन्हिया की धोती के फ्रंट साइड में उपर से लगा कर इसे फोल्ट कर लेंगे और इसे ऐसे फोल्ट करके बेक साइड में फोल्ट करके एक स्टीच कर लेंगे अब इसमें एक डोरी डाल लेंगे और ये कनया की धोती रेडी है बहुत ही सिंपल और इजी है इसको बनाना थैंक्यू जैसी आराम झाल